दोस्तों, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अक्सर लोग स्टेरॉयड टैबलेट खा लेते हैं, डेक्सोना, बेटनेसॉल, वाइसोलोन, ओमनाकॉर्टिल, इसके बाद जेमप्रेड, मेड्रॉल। कुछ लोग डॉक्टर इंजेक्शन लिख देते हैं, चाहे कुछ लोग अन अज्ञानता की वजह से वजन बढ़ाने के स्टेरॉयड गोली खा लेते हैं, डेक्सोना प्लस प्रैक्टिन, या कुछ लोग जॉइंट पेन के लिए डेक्सोना खाते रहते हैं, कुछ लोग एलर्जी एक्जिमा के लिए खाते, कुछ लोग अस्थमा के लिए खाते रहते हैं। डॉक्टर पंद्रह दिन के लिए था किसी बीमारी के लिए, मरीज आराम मिलता सालों खाता रहता है। तो डेक्सोना एक स्टेरॉयड होता है जो कि ज़्यादा मात्रा में खाने से हमारी बॉडी में पेट के अंदर एक, एक होता है ग्लैंड एड्रिनल, वहाँ से हार्मोन बनता है कॉर्टिसोल हार्मोन। कॉर्टिसोल हार्मोन भी स्टेरॉयड हार्मोन है जो कि बॉडी अंदर से बनाती है, जो कि small dose of steroid hormone body को फिट रखता है, टॉप से bottom mind active healthy confident रखता है, बॉडी एनर्जी देता है, हार्ट फंक्शन स्ट्रॉन्ग करता है, मसल स्किन लिगामेंट सब फंक्शन स्ट्रॉन्ग करता है। लेकिन जब बाहर से तुम हाई डोज स्टेरॉयड डेक्सोना, बेटनेसॉल और कोई दवा खाते हो लंबे टाइम के लिए, तो अंदर कॉर्टिसोल बनना बंद हो जाता है। फिर जब आप जब पता चलता है नुकसान कर रहा है आपको, इससे क्या नुकसान, स्टेरॉयड से नुकसान क्या होता है? वेट गेन, बोन कमजोरी, स्किन में फट जाता है, स्ट्राई पड़ जाता है, चेहरा लाल हो जाता है। इसके बाद किसी किसी को मेंटल बिहेवियर नॉर्मल हो लगती है। तो जब एक बार जानते हो कि नुकसान करता आप बंद कर देते हो, जहाँ बंद करते हो आपकी बॉडी में नॉर्मल कॉर्टिसोल बनना बंद हो जाता है, क्योंकि हाई डोज स्टेरॉयड से इंटरनल कॉर्टिसोल प्रोडक्शन छः महीने से लेके एक साल तक बंद हो जाता है। लगभग सब लोग का कॉर्टिसोल बनना वापस एक साल के अंदर स्टार्ट हो जाता है। जब बॉडी में स्टेरॉयड की कमी होती है, कॉर्टिसोल हार्मोन कमी होती है, सिम्टम क्या होते हैं? मरीज को थकान होने लगता है उसको। अब दिखाता हूँ उसको, मरीज को इसे बोलते हैं हम लोग स्टेरॉयड। जब स्टेरॉयड बंद करते हो तो जो सिम्टम आता है उसे बोलते हैं हम स्टेरॉयड विड्रॉल, मतलब कि बंद करना सिम्टम ये कहलाता है। क्यों होता है ये? इसलिए होता है कि आपकी बॉडी में कॉर्टिसोल हार्मोन बनना बंद हो जाता है। इसके सिम्टम क्या होते हैं? कमजोरी, थकान बहुत ज़्यादा, बदन दर्द, जॉइंट पेन, जी में उल्टी लगना, भूख खत्म हो जाना, सिर लगता उड़ा जा रहा है, लग रहा कि भूकंप आ रहा है, चिड़चिड़ापन, नींद कम आना, एंजाइटी, डिप्रेशन होना, पूरी ऐसा लगता है कि तबीयत ठीक नहीं, कुछ खराब है। फिर जैसे स्टेरॉइड बंद करता है वेट वापस घटने लगता है, वेट लॉस, बीपी कम हो जाता है, खड़े उठने चक्कर आने लगता है। इसके बाद किसी के सिर में दर्द होने लगता है, जब भी खाता है, कुछ भी खाता है, कोई दवा खाता है तो कुछ जी मिचलाने लगता है, फीवर हो सकता है, फीवर। ये सब सिम्टम स्टेरॉयड विड्रॉल के होते हैं। पर जान लो, चाहे तुम डेक्सोना कितने साल भी खा लो, एक बार जहाँ बंद करोगे तो बॉडी में स्टेरॉयड की कमी हो जाएगी, और जहाँ स्टेरॉयड कमी होती है तो बॉडी जो है तीन महीने से लेकर के एक साल के अंदर फिर से कॉर्टिसोल बनाना शुरू कर देता है और 99% मरीज एकदम वापस नॉर्मल हो जाते हैं। पर कुछ लोग के अंदर ये सिम्टम बचे रह सकते हैं, क्योंकि उस कॉर्टिसोल डेफिशिएंसी के दौरान उनके जो न्यूरोकेमिकल जो पार्ट होते हैं, न्यूरॉन्स होते हैं, वो थोड़ा ऑल्टर हो जाते, बदल जाते हैं। उसको भी तीन से छः महीने के इलाज के बाद वो ठीक हो जाते हैं। बट अच्छे से जान लो, स्टेरॉयड कितने सालों खा लो, तुम कुछ महीने के इलाज के बाद पूरी तरह ठीक हो जाओगे। ये मत सोचो मैं ठीक नहीं पाऊंगा। जो भी स्टेरॉयड का शरीर पर असर होता है वो टेम्परेरी होता है, ये वापस रिवर्स हो जाएगा। इसके लिए दवा के साथ साथ आपको ये विश्वास रखना पड़ेगा। होता क्या है कि यूट्यूब बड़े वीडियो बने हैं, स्टेरॉयड शरीर खराब कर देता है, गला देता है, हड्डी गला देता है, जीवन बर्बाद हो जाता है। ऐसा नहीं है। स्टेरॉयड बंद करने के बाद एक साल के अंदर प्रॉपर ट्रीटमेंट के बाद सब ठीक हो जाता है, हंड्रेड परसेंट हर चीज़ रिवर्स हो जाता है। जब तक ये समझ नहीं आएगा आप ठीक नहीं पाओगे, क्योंकि आपको एंजाइटी रहेगी, मैंने स्टेरॉयड नुकसान कर दिया है, ठीक पता नहीं हुआ नहीं होगा नहीं होगा। जब तक ये फियर नहीं जाएगा तुम ठीक नहीं हो पाओगे।
कितने बार स्टेरॉयड बंद करने के बाद उसका जो असर है, है ही है, एंजाइटी ऐड हो जाती है और चीज़ों को ख़राब कर देती है। तो I hope समझ गए कि स्टेरॉयड विड्रॉल सिंड्रोम आराम से आप ठीक हो सकते हो, घबराओ मत। ये विश्वास रखना पड़ेगा, बिना विश्वास के कुछ नहीं ठीक हो सकता है। नहीं तो दवा खाओगे आराम मिले छोड़ फिर हो जाएगा, मैंने बैठा स्टेरॉयड नुकसान कर दिया है, अरे भाई स्टेरॉयड का असर खत्म हो जाता है, डरो मत, ठीक है।